गाड़ी की RC आप ऑनलाइन कंप्यूटर या मोबाइल फोन से डाउनलोड कर सकते हैं। सो इस video में मैं आपको ऑनलाइन Vehicle RC download करने का complete process दिखाने वाला हूं और साथ ही मैं आपको दिखाऊंगा कि आप अपनी Vehicle RC में ऑनलाइन mobile number update कैसे कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। गाड़ी की RC download करने के लिए आपको इस पेज पर आना होगा। इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसमें आप व्हीकल रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। इसमें आप स्टेट का नेम चूज करेंगे जिस स्टेट में व्हीकल का रजिस्ट्रेशन किया गया है। इसमें आप व्हीकल रजिस्ट्रेशन नंबर पर क्लिक करेंगे और यहाँ अपनी गाड़ी का नंबर डालकर प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। आपके सामने एक डैशबोर्ड आ जाएगा जिसमें आपको Vehicle RC से रिलेटेड काफी सारी सर्विसेज मिल जाएगी। Vehicle RC download करने के लिए आप डाउनलोड डॉक्यूमेंट में RC प्रिंट पर क्लिक करेंगे, लेकिन इससे पहले आपको कंफर्म कर लेना है कि आपकी RC के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, क्योंकि उस पर एक OTP send किया जाएगा। RC के साथ मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं और मोबाइल नंबर अपडेट करने के लिए आप सर्विसेज में एडिशनल सर्विसेज में update mobile number पर क्लिक करेंगे। इसमें आप अपनी व्हीकल का नंबर डालेंगे, चेसिस नंबर डालेंगे, इंजन नंबर डालेंगे। चेसिस नंबर और इंजन नंबर आपकी RC पर लिखा हुआ होता है, आपको यहाँ पर टाइप कर देना है। इसमें आप रजिस्ट्रेशन डेट सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप डेट सेलेक्ट करेंगे किस डेट तक आपकी RC वैलिड है, ये भी RC पर लिखी हुई होती है। इसके बाद शो डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। आपके सामने व्हीकल ऑनर का नेम और उसका एड्रेस आ जाएगा। साथ ही आप मोबाइल नंबर में देख सकते हैं कि आपकी RC के साथ कौन सा मोबाइल नंबर लिंक्ड है। अगर सही मोबाइल नंबर लिंक है तो आप होम पर वापस आ जाएंगे, लेकिन अगर मोबाइल नंबर लिंक नहीं है या आपको मोबाइल नंबर अपडेट करना है तो इसमें आप वो मोबाइल नंबर डालेंगे जो आप अपडेट करना चाहते हैं। इसके बाद जनरेट OTP पर क्लिक करेंगे। जो नंबर आप यहाँ डालेंगे उस पर एक OTP send किया जाएगा। वो OTP आप यहाँ डालकर सेव डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। आपकी RC के साथ मोबाइल नंबर सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगा। इसके बाद अपनी गाड़ी की RC download करने के लिए आप डाउनलोड डॉक्यूमेंट में RC प्रिंट पर क्लिक करेंगे। इसमें आपको अपनी गाड़ी का नंबर डालना है। यहाँ पर चेसिस नंबर डालेंगे और यहाँ पर इंजन नंबर डालेंगे। इसके बाद वेरीफाई डिटेल्स पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जनरेट OTP पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक OTP send कर दिया जाएगा। वो OTP आप यहाँ डालकर सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने आपकी गाड़ी की RC आ जाएगी। इसको आप प्रिंट पर क्लिक करके प्रिंट कर सकते हैं। अगर आप चाहें तो इसको PDF में सेव कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो डायरेक्ट प्रिंटर से इसको प्रिंट भी कर सकते हैं। इस पर आपको कंप्लीट डिटेल्स मिलती है जो आपकी फिजिकल RC पर होती है। सो इस तरह से आप ऑनलाइन अपनी गाड़ी की RC download कर सकते हैं और RC के साथ मोबाइल नंबर अपडेट भी कर सकते हैं। I hope के वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।